मेरे देशवासियों, आज मैं राजाजी और विभिन्न आदिनम की दूर दर्शिता को भी विशेश तौर पर नमन करूंगा आदिनम के एक सेंगोल ने भारत को सेंकडो वर्सों की गुलामी के हर प्रतिक से मुक्ती दिलाने की शुरुवात कर दी थी जब भारत की आजादी का प्रथमपल आया, आजादी का प्रथमपल वो ख्षण आया, तो ये सेंगोल ही था जिसने गुलामी से पहले वाले कालखन और स्वतंत्र भारत के उस पहले पल को आपस में जोड दिया था इसलिए इस पवित्र सेंगोल का महत्व सिर्फ इतना ही नहीं है कि ये 1947 में हस्तान तरण का प्रतिक बना था इस सेंगोल का महत्व इसलिए भी है क्योंकि इसने गुलामी के पहले वाले गौरवशाली भारत से उसकी परप्राओं से स्वतंत्र भारत के भविश को कनेक्ट कर दिया था अच्छा होता कि आज़ाजी के बाद इस पुझ्य सेंगोल को परियाप्त मान सम्मान दिया जाता इसे गवरों में स्थान दिया जाता लेकिन ये सेंगोल प्रयाग राज में आनन भवन में वाकिंग स्ट्रीक यानि पैदल चलने पर सहारा देने वाली चड़ी कहकर प्रदर्शनी के लिए रख दिया गया था आपका ये सेवक और हमारी सरकार अब उस सेंगोल को आनन भवन से निकाल कर लाई है आज आज़ादी के उस प्रधम पल को नए संसत भवन में सेंगोल की स्थापना के समय हमें फिर से पुनर जिवित करने का मोका मिला है लोग कंत्र के मंदिर में आज सेंगोल को उसका उची स्थान मिल रहा है मुझे खुशी है कि अब भारत की महान परंपरा के प्रतीक उसी सेंगोल को नए संसत भवन में स्थापित किया जाएगा ये सेंगोल इस बात की याद दिलाता रहेगा कि हमें करतव्य पत्थ पर चलना है जनता जदार्ण के प्रती जवाब देह बने रहना है